हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कंपनी लॉ से रिलेटेड एक और नया टॉपिक जो कि बहुत छोटा सा है, पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आराम से इसमें बन सकता है। और साथ ही साथ अगर आप कोई भी ऐसा सब्जेक्ट या फिर ऐसा कोर्स कर रहे हैं या ऐसा कोई एग्जाम देने वाले हैं जहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके आते हैं कंपनी लॉ के रिगार्डिंग या किसी भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग और उसमें ये टॉपिक इंक्लूड है, तो इसमें आपका एक क्वेश्चन आराम से बन सकता है। सो, दो मार्क्स से लेके पाँच मार्क्स का वेरिएशन यहाँ पे डिपेंड करता है आपका कि कौन से टाइप के क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक क्या है? Doctrine of Constructive Notice. इसको जो है समझने से पहले आपको जो है एम ओ ए और ए ओ ए, ए ओ ए यानी कि memorandum of association and article of association के बारे में एटलीस्ट थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन क्या होता है, जिसमें कंपनीज बताती है कि उसका क्या ऑब्जेक्टिव होने वाला है, उसका क्या नाम क्लोज नाम क्या होने वाला है, सब चीज़ों के बारे में वो अपने एम ओ ए में बताती है, जिसको कहा जाता है memorandum of association. And A O A यानी आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन क्या होता है, वो कंपनी का एक तरीके से बाय लॉस की तरह होता है कि कंपनी का अंदर का जो भी काम होगा वो किस प्रकार से होगा, उसके बारे में कुछ डिटेलिंग वहाँ पे लिखी होती है। अगर आपको डीप में जानना है एम ओ ए और ए ओ ए क्या होता है, go back to our channel, वहाँ पे आप प्लेलिस्ट में जाइए और कंपनी लॉ की प्लेलिस्ट में जाकर के देख ले, देख सकते हैं। साथ ही साथ इन दोनों का डिफरेंस भी आप देख सकते हैं। तो चलिए आज इसकी बात स्टार्ट करते हैं, Doctrine of Constructive Notice. उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने हुए छोटे से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जितने भी फ्यूचर में आने वाली वीडियोस होंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। अब देखिए, एम ओ ए का मेन मकसद यही होता है कि कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है, यानी कंपनी का जो दायरा होने वाला है, कंपनी की जो लिमिटेशन होने वाली है, उसको ध्यान में रखते हुए आप एम ओ ए बनाते हो और उसमें बताते हो कंपनी के कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव्स होंगे, कंपनी जो है किस लाइन में काम करेगी या फिर कौन सी ऐसी चीज़ है जो कंपनी जो है करेगी, उसकी कौन सी जो है एक तरीके से बाउंड्रीज होगी। और जब कंपनी बाउंड्रीज से बाहर जाकर के कुछ काम कर देगी और उसकी वजह से किसी को नुकसान हो गया, तो ये मान के चला जाएगा कि उस व्यक्ति को ऑलरेडी जो है एम ओ ए के बारे में जानकारी थी, यानी एम ओ ए के बारे में उसको पहले से पता था, उसको पहले से पता था कि उसकी जो है कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स क्या है, और अगर कंपनी ने आउट ऑफ ऑब्जेक्टिव जाकर के कुछ काम किया है और उसकी वजह से उस व्यक्ति को कुछ लॉस हो गया, तो वहाँ पे उस व्यक्ति के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा कि जा कर के वो कंपनी के खिलाफ या कंपनी से कुछ भी डिमांड कर सके। तो ये बात करी गई है Doctrine of Constructive Notice में। तो यहाँ पे M O A and A O A are the foundation failure of a company. यहाँ पे क्या बोला गया है, इन दोनों डॉक्यूमेंट को फाउंडेशन बोला गया है एक कंपनी का, कि जो ये है इसके ऊपर कई एक तरीके से आपकी कंपनी टिकी होती है, क्योंकि आप कैसे काम करोगे क्या करोगे वो सब डिस्क्राइब होता है एम ओ ए में, और आपकी कंपनी कैसे अपने इंटरनल कंट्रोल्स करेगी वो डिसाइडेड किया जाता है और लिखा जाता है ए ओ ए में। तो इन दोनों जो है आपके डॉक्यूमेंट में पूरी कंपनी का फाउंडेशन के तरीके से देखा जाता है। अगर कंपनी आपकी रजिस्टर्ड हो गई है तो ये दोनों आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं अवेलेबल करा दिए जाते हैं। अगर आपके साथ, यानी आपकी अगर कोई कंपनी है, आपके साथ कोई आ रहा है, आपके कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है या कुछ काम करना चाह रहा है, तो वो कोई भी व्यक्ति जो है आपसे आपकी कंपनी का एम ओ ए और ए ओ ए की डिमांड कर सकता है कि आप हमें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन दीजिए और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन दीजिए, और आपको देना पड़ेगा, आप डिनाई नहीं कर सकते। As a company you guys can not deny कि हम जो है आपको अपना एम ओ ए और ए ओ ए नहीं देंगे। आपको हर उस व्यक्ति को वो चीज़ प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, ये दोनों डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करवाने पड़ेंगे जो आप किसे जो है काम कर रहा है और आके आपसे डिमांड कर रहा है कि आप मुझे ये दोनों डॉक्यूमेंट्स दो। This system of availability of MOA and AOA is also termed as the doctrine of constructive notice. ये जो सिस्टम है, यानी जब आप ये अवेलेबल करा देते हो अपना एम ओ ए और A O A to everyone, everyone ऐसा नहीं जगह जगह जाकर के दे रहे हो और तब कहलाएगा, नहीं, यानी कि आप बैठे हो, आपने कहा है आइए आप आके देखिए, आपको देखना है, आपको लेना है, आप ले सकते हैं, हमारा एम ओ ए और ए ओ ए आप देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो ये जो अवेलेबिलिटी आप देते हो, ये जो सिस्टम के, जो आपको अवेलेबल करा रहे हो अपना एम ओ ए और ए ओ ए, इसी को टर्म दिया गया Doctrine of Constructive Notice. इस बात को कहा गया है Doctrine of Constructive Notice कि आपको जो है इस बारे में जो है हम अवेलेबल करा रहे हैं, आप आइए पढ़िए देखिए, आपको देखना है देखिए। और ये जो है ड्यूटी होती है कंपनी के मैनेजमेंट की कि वो अपना एम ओ ए और ए ओ ए प्रोवाइड कराए जो भी पर्सन आकर के डिमांड कर रहा है। Without following the doctrine of constructive notice, मान लो अगर आपकी एक कंपनी है और आपकी कंपनी का कुछ ऑब्जेक्टिव जो है पर्टिकुलरली डिसाइड है, आपने अपनी लिमिटेशन डिसाइड कर रखी है। अब मैंने क्या किया, मैंने आपकी कंपनी के साथ कुछ ट्रांजेक्शन्स की और मैंने, मैंने कहा कि आपकी कंपनी ये काम करेगी, मैं आपको पैसे दूंगी, और यहाँ पे क्या है कि वो काम जो है आपके ऑब्जेक्टिव से बाहर है, यानी जो आपका ऑब्जेक्टिव है कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव उससे बाहर है। तो इस सिचुएशन में अगर आपने कुछ ऐसा जो है ऑब्जेक्टिव से बाहर कर जो है किया और मुझे उसको नुक-, मुझे उसकी वजह से नुकसान हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा कि without following the doctrine of constructive notice, अगर मैंने एम ओ ए और ए ओ ए नहीं पढ़ा और आपसे जो है कुछ काम कर लिया, तो क्या होगा, if a person make any agreement और transaction with the company and causing any damage then they can not claim for such damages from the company. तो मैं जाकर के कंपनी से जो है डैमेज के लिए क्लेम नहीं कर सकती, क्योंकि आपने नहीं पढ़ा, वो आपकी गलती है, कंपनी ने अवेलेबल कराया था, ठीक है, पूरे रूल्स एंड रेगुलेशन है कि आप जाकर के डिमांड कीजिए, आपको दिया जाएगा। ये आपकी बेवकूफ़ी है कि आपने कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव नहीं देखा। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि अगर आप बिना Doctrine of Constructive Notice को फॉलो किए कोई भी अग्रीमेंट या ट्रांजेक्शन करते हो एक कंपनी के साथ और उसकी वजह से जो है आपको डैमेजेस कुछ फेस करने पड़ते हैं तो आप उन डैमेजेस का क्लेम कंपनी से नहीं ले सकते। So it is beneficial to the person और any body corporate to follow the doctrine of constructive notice. तो इसलिए ये बेनिफिट होगा आपके लिए, किसी भी पर्सन के तौर पे देखा जाए या किसी बॉडी कॉर्पोरेट के लिए देखा जाए कि आप जो है Doctrine of Constructive Notice को फॉलो करें, उसको पढ़ें, क्योंकि ये अवेलेबल है। So that's it for today guys. I hope आपको समझ में आया हो। छोटा सा क्वेश्चन आता है पाँच मार्क्स का, तो आप इसको अच्छे से देख के जाइएगा। केस स्टडी भी आपकी आ सकती है जिसमें पूछा जा सकता है कि एक पर्सन था, उसने जो है Doctrine of Constructive Notice को फॉलो नहीं किया और जो है कंपनी के साथ काम कर लिया, अब उसको जो है कुछ इश्यूज़ हो गए या फिर उसको जो है लॉस हो गया, और इस केस में क्या वो क्लेम कर सकता है या नहीं कर सकता। तो ये एक केस स्टडी छोटा सा बन के भी आ सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप इसको देख सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health. Tata, bye bye.